आज हम लोग clay buildup ब्रश देखने वाले हैं। इसके लास्ट के वीडियो में हमने देखा था कि क्ले ब्रश कैसे यूज़ करते हैं, तो जिसने नहीं देखा है वो देख लेना और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना है। बहुत मेहनत पड़ती है एक वीडियो को बनाने में। फ़िलहाल यहाँ पर हम देखते हैं हमारे सामने एक मॉडल है ZBrush के लाइट बॉक्स में। आप देखोगे लाइट बॉक्स है यहाँ पर, और यहाँ पर देखोगे ये फेस पड़ा हुआ है। इस फेस को डबल क्लिक करना है तो वो आपके स्क्रीन में ऐड हो जाएगा। अब इस पर आप काम कर सकते हो। तो ये हमारे पास में एक फेस है, हमें clay buildup ब्रश देखना है किस तरह से काम करता है। आपको बी बटन प्रेस करना है अपने कीबोर्ड से और सी बटन प्रेस करना है। आप देखोगे यहाँ पर clay buildup का एक ऑप्शन आपको दिखाई दे रहा है और इसका कोड है बी। लास्ट क्लास में हमने क्ले ब्रश देखा था जिसका कोड था l, इसका कोड है बी। अगर आप कीबोर्ड से अब बी प्रेस करते हैं या अपने माउस से यहाँ पर क्लिक करते हैं तो आप ये देखोगे करंट ब्रश आपका जो है clay buildup ब्रश है। देख लेते हैं पहले चला के इसको कि किस तरह से चल रहा है। यहाँ पर हम ब्रश चला रहे हैं, देखिए इस तरह से चल रहा है ये, राइट। हम क्या करते हैं, थोड़ा सा कंट्रोल डी करते हैं ताकि इमेज थोड़ी सी हैवी हो जाए। कंट्रोल डी से डिवीज़न हमने बढ़ा दिए हैं। फिर से चलाते हैं तो आप देखो यहाँ पर एक ब्रश चला, राइट। तो ये ब्रश हमने एक स्ट्रोक मारा है, राइट। अब इस बार हम एक स्ट्रोक नहीं मारेंगे, देखिएगा हमने ये ब्रश चलाया, ये एक स्ट्रोक हो गया, फिर इस पर रिपीट कर दिया, फिर इस पर रिपीट कर दिया और फिर रिपीट कर दिया। तो आप देखते जा रहे हो हम इस पर रिपीट करते जा रहे हैं और जिस जितनी बार रिपीट कर रहे हैं इसकी हाइट बढ़ती जा रही है। ये देखिए हर बार ये स्ट्रोक चलाने पर एक हाइट बढ़ा रहा है वो। यहाँ से आपको दिखा सकते हैं, देखिए कितनी हाइट पे हम आ गए, जबकि सिंगल स्ट्रोक जब पड़ा था तो इतनी हाइट नहीं थी, ये देखिए। और आप अगर इस पर डबल स्ट्रोक चलाते हो एक, फिर रिवर्स करते हो दो, फिर रिवर्स करते हो तीन, तो आप देखोगे इसकी हाइट थोड़ी सी ज़्यादा है, इसकी कम है और इसकी सबसे ज़्यादा है, क्योंकि इस पर हमने कई बार स्ट्रोक को रिवर्स फॉरवर्ड करके चला दिया है, ठीक है। और यहाँ पर देखिए यहाँ पर दो बार चला है, तो जितनी बार भी आप इस पर स्ट्रोक चलाएंगे वो हाइट को उठाता जाएगा। तो बेसिकली ये भी फिलिंग करने के काम होता काम आता है आपके मॉडल के अंदर। अगर मसल्स वगैरह उठ रही हैं बॉडी से, उठाना है ऊपर की तरफ, तो हम इसका यूज़ करते हैं। लेकिन लास्ट में जो हमने क्ले ब्रश यूज़ करा था वो भी तो कुछ ऐसे कर रहा था, लेकिन दोनों में डिफरेंस एक बार देख लो तभी आपको समझ में आएगा। तो यहाँ पर चलते हैं बी और सी प्रेस करते हैं ताकि आपको यहाँ से क्ले ब्रश मिल जाए। तो ये क्ले ब्रश है, ये देखिए यहाँ पर एक बार हमने चलाया, फिर दो बार चलाया, फिर तीन बार चलाया। हम माउस को क्लिक को रिलीज़ नहीं कर रहे हैं, बस इसके ऊपर रिपीट करते जा रहे हैं। देखिए इसके ऊपर हाइट नहीं बढ़ रही है, ये बिल्कुल से भी हाइट नहीं बढ़ रही है। तो क्ले ब्रश क्या करता है, एक बार ही वो एक हाइट ऐड कर देता है, उसके बाद नहीं। अगर इसके बाद आपको दूसरी बार इसके ऊपर हाइट बढ़ानी है तो आप दूसरी बार दूसरा स्ट्रोक क्लिक करेंगे, फिर तीसरा, फिर चौथा, फिर पांचवा, ऐसे करके करते जाएंगे तब वो हाइट बढ़ाएगा, राइट। जबकि यहाँ पर बिल्डअप ब्रश जो हमारा है, यहाँ पर आपको क्लिक नहीं करना बार बार, आपने एक बार क्लिक कर दिया बस हाइट बढ़ाते जा रहे हैं। देखिए ये तो दोनों में बस ये फ़र्क है। तीसरा फ़र्क ये है, जो हमारा क्ले ब्रश है ये बहुत स्मूथ मर्ज होता है हमारे ऑब्जेक्ट के साथ में। ये देखिए clay buildup है, ये मर्ज नहीं हो रहा है, लेकिन अगर हम क्ले ब्रश यूज़ करते हैं तो देखिए आप ब्रश पे क्लिक करोगे तो ऊपर जो लेटेस्ट ब्रश आपने यूज़ किए होंगे उनकी एंट्री आ जाएगी। ये देखिए क्ले ब्रश यहाँ लगा हुआ है, आप क्लिक करेंगे देखिए ये हमारे ऑब्जेक्ट के साथ में कितना अच्छे से मर्ज हो रहा है, ये देखिए ये, जबकि ये कितना हार्ड आ रहा है, ये फ़र्क है। चलते हैं ऑल्ट के साथ अगर हम चलाते हैं तो ये देखिए नीचे की तरफ ये माइनस करेगा आपकी मेज़ को। अगर हम ऑल्ट प्रेस नहीं कर रहे हैं तो ये आपकी मेज़ को प्लस कर रहा है, मतलब ऊपर की ओर उठा रहा है, ऐड कर रहा है क्ले को, क्ले फॉर मिट्टी, तो ये मिट्टी को ऐड करते जा रहा है। लेकिन अगर हम ऑल्ट प्रेस करके चलाते हैं तो ये मिट्टी को ऐड नहीं कर रहा, बल्कि वहाँ मॉडल से आपकी मिट्टी निकाल रहा है। ये देखिए गड्ढा कर दिया इसने, ठीक है। अगर आप शिफ्ट को यूज़ करते हैं, शिफ्ट बटन प्रेस करते हैं और चलाते हैं तो ये ब्रश को आपको स्मूथ कर देगा आपके ब्रश को। देखिए जो भी आपके ब्रश में हार्डनेस आ रही थी वो इसने ख़त्म कर दी यहाँ पर इस तरह से। अगर आप शिफ्ट बटन को होल्ड कर लेते हैं, आप सिमेट्री ऑन करके देख लेते हैं। अगर आपने इसके साथ सिमेट्री चलाई, सिमेट्री भी चलती है इसके साथ में, तो सिमेट्री कैसे ऑन होगी, आपको जाना है ट्रांसफॉर्म टूल में, यहाँ पर ये सिमेट्री आपको दिखाई दे रही, क्लिक कर देंगे। एक्स एक्सिस में सिमेट्री मिल रही है तो ये एक्स एक्सिस में सिमेट्री है। अगर यहाँ पर आप ब्रश चलाते हो तो जो आपका जो clay buildup टू ब्रश है वो देखिए दोनों साइड में बराबर चल रहा है, क्योंकि आपने सिमेट्री को ऑन कर रखा है, राइट। यहाँ पर ये देखिए ये हाइट उठाते हुए जा रहा है। तो बेसिकली अगर आपको इसका यूज़ करना है, अब आपको समझ में आ गया होगा। तो देखिए किस तरह से हमने clay buildup ब्रश का यूज़ करके बहुत सारी चीज़ें बना डाली, डिफरेंट डिफरेंट टाइप से आ, यहाँ पर स्कल्प करके आपको दिखाया है। तो आप clay buildup को अच्छे से समझ गए होंगे। अब हम अगले वीडियो में मिलेंगे नए ब्रश के साथ में। तब तक के लिए थैंक यू। चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर देना और लास्ट वीडियो मेरा क्ले ब्रश पर था उसको ज़रूर देख लेना। Thank you.